एक बर फिर से घोसला बन रहा है घोसला बुलबुल का जो हर साल बनता है पर उसके बच्चों को कभे जिन्दगी ने मिल पाती एक बर फिर से उम्मीद जगी है देखते हैं कि इस बर बुलबुल अपने बच्चों को बचा पाती है या हर बार की तरह सिर्फ रोती रह जाती ह हेलो एंड वेरी वेलकम टू लिटल कान्वर्जेशन्स मैं हूँ सना और आज में लेके आई हूँ मेरे घर के छोटे से चिडिया घर से एक और कहानी कहानी उस बुलबुल की जो हर साल घोसला बनाती है मेरे घर के अलग-अलग हिस्सों में यह वीडियो दो साल पहले किये जब उसने मनी प्रांड की गमले में अपना घोसला बनाया था हमेशा की तरह बच्चे भी हुए थे पर हमेशा की तरह ही वो बच्चे किसी ना किसी प्रेडेटर का शिकार भी हो गए थे क्योंकि वो गोसला बनाती ही ऐसे लो लेवल पे है जहां से कोई भी बड़ी चिडिया जैसे शिक्रा कावव वगेरा उसके बच्चों को अपना शिकार बना लेते हैं हम लोग भी बहुत खोशिशों के बार भी उसके बच्चों को नहीं बचा पाते तो इस पर बुलबुल ने बहुत सोच की जगा ढूंडा है यह हमारे घर के उपर का हिस्सा जो की हाफ कंस्ट्रक्टेड है इस तरफ नेट लगाया हुआ है कबूत्रों से इस हिस्से को बचाने के लिए वरना यहां हर तरफ उनी का राज हो जाता है और यहां पर लगा है पंचिंग बैक जिसे बुलबुल ने चुना है अपना खोसला बनाने के लिए वैसे तो यह वाइट एर्ड बुलबुल पेडों और जाडियों में ही अपना खोसला बनाती है पर इस बर तो उसने ठान लिया है कि अपने बच्चों को बचा के रहेगी इसलिए उसने असर जगा भी चुना है यहां लगे निट ने बड़ी बर्ड्स का रस्ता रोक दिया है और ये पंचिंग बैक जो जमीन से इतना उचा है वो बिली और साप जैसे चीजों का भी डर दूर कर दिया है बुलबुल ने दिमाग तो बहुत सही लगाया है अब देखते हैं इसे काम्याबी मिलती है कि नहीं इसके बच्चे खुला असमा देख सकते हैं कि नहीं चुकि इस पंचिंग बैक पे एक खोसला है तो ये घोसला यहाँ बन चुका है और बुलबुल इस पे बैठ चुकी है अब वेट करते हैं नेक्स्ट अपडेट का दस दिन अब हो चुके और देखते हैं कि कुछ न्यूज आई है क्या वाँसे अभी तो सब शांत लग रहा है वेट करते हैं थोड़ा क्या हुआ नहीं पता अरे माशाला इतने प्यारे प्यारे दो बच्चे दिखे कि अबहें प्यारे दोड़ा है कि अबचे रहा है कि अबहें है कि अबू़ा है दोनों बेबी बुल्बुल्स मम्मी पापा के आहट मिलते ही खाना मागने के लिए उठ जा रहे और आहट ना होने पे चुट चाप अंदर बैठे रहे दोनों पेरेंट्स लगे हुएं अपना 100% देने में जैसा कि वो हर साल करते हैं इतने बड़े बच्चे हर साल देखने को मिलते हैं जब उनके पंक नहीं होते पर पंक आने से पहले ही वो किसी न किसी का शिकार बन जाते हैं कुछ दिन में फिर देखते हैं कि इन बच्चों का क्या होता है इने जिन्दगी मिलती है या फिर किसी का खाना बन जाते हैं आज एक हफ़ते बाद देखूं कि क्या हाल है या घोसले में तो कोई नहीं देख रहा पता नहीं क्या हुआ बेबी बुल बुल का बच्चे की क्या हुआ इडोंट नो खपड़े ले लेती हुँ जब तक यहां से अरे यहां तो कोई पैठा है यह तो छोटु सी बुल बुल है वाव सो सो क्यूट यह तो उड़ना सीख रही है मतलब इस बार बुल बुल का पेर जो है वो काम्याब हो गया है उनका एक बेबी लगता है उड़ गया है और दूसरा बस तैयारी में मैं तुम्हें कुछ नहीं कर रहें छोटु बुल बुल पस कपड़े लेके जा रही हूं तुम अपनी ट्रेनिंग चालू रखो आइनो तुमारे मम्मी बापा अब सूपर खुश होंगे